Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता है कि canine distemper एक कॉन्टेजियस एक disease है, बेसिकली वायरल एक disease है जो एक एनिमल से दूसरे एनिमल में फैलती रहती है, या हम बोल सकते हैं एक डॉग से दूसरे डॉग में वो फैल जाती है। और बेसिकली ये एक डेडली disease है जिसका कोई भी एक treatment नहीं है। तो इस सिचुएशन के अंदर गाइस, अगर बहुत सारे dogs इस वायरस से सफर कर रहे हैं तो हमारा ये फर्ज बनता है कि हम हमारे डॉग को एक अच्छा एक खाना प्रोवाइड करें। लेकिन बहुत लोगों के डाउट रहता है कि सर इस disease के अंदर तो डॉग जो है खाना पीना ही बिल्कुल बंद कर देता है। तो वो डाउट आपका बिल्कुल सही है। इस disease के अंदर, इस कंडीशन के अंदर खाना पीना आपका जो डॉग है बिल्कुल ही बंद कर देगा, because ये बहुत ही एक डेडली एक disease है जो कि आपके डॉग के डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इफेक्ट करती है। अगर हम बात करते हैं इस disease के बारे में तो ओवरऑल मैं आपको क्लियर इसमें नहीं करने वाला, because और भी हमने videos बनाई हुई है, आप वॉच कर लेना अगर कंप्लीट Info चाहते हो तो। ये एक बेसिकली हाईली एक कॉन्टेजियस एक disease है, वायरल एक disease है, और स्पेशली ये डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, नर्व, नर्वस जो हमारा जो सिस्टम होता है उसको इफेक्ट करती है और साथ में रेस्पिरेटरी इश्यूज भी क्रिएट कर देती है, जिससे क्या होता है आपका डॉग है इसके अंदर खाना पीना बिल्कुल ही कम कर देगा, यानी आपके डॉग को difficulty in eating and difficulty in food intaking भी होगा, यानी बेसिकली वो खाना पीना भी नहीं खा पाएगा और साथ में उसको पानी की डिजायर भी नहीं होगी। तो बेसिकली इस सिचुएशन के अंदर अगर आपके डॉग का treatment चल रहा है, इसका कोई भी एक प्रॉपर treatment नहीं है, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप सिम्टोमेटिक treatment अपने डॉग का किसी भी एक वेट से करवा रहे हो तो उस सिचुएशन में आपको कौन सा फूड देना चाहिए, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है, एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले तो हमको ये ध्यान देना है, जो भी हम हमारे डॉग को फूड प्रोवाइड करेंगे, एक तो वो इजीली डाइजेस्टेबल होना चाहिए और न्यूट्रिएंट से भरपूर होना चाहिए, यानी उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स बहुत ही ज्यादा मात्रा में अवेलेबल होने चाहिए, तभी आपके डॉग को काफी ज्यादा पावर मिलेगी to fight against this deadly virus. Okay, तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले नंबर पे तो जो फूड आता है मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने डॉग को बॉइल्ड चिकन दे सकते हो। अब जो चिकन जो आता है, बेसिकली चिकन के जो पाउच जो होते हैं ना, आप उसको बॉईल करके भी दे सकते हो, बहुत ही ज्यादा एक अच्छा एक रिजल्ट आपको प्रोवाइड करेंगे और आपका डॉग काफी इसमें हैवी भी फील करेगा और एक एक्टिव भी फील करेगा और वो फाइट कर पाएगा उस वायरस के अगेंस्ट, ठीक है। सेकंड नंबर पे आप अपने डॉग को बॉइल्ड राइस भी दे सकते हो। वैसे मैं मना करता हूं, लेकिन आप इस सिचुएशन में राइस भी दे सकते हो, बहुत अच्छा प्रोटीन होता है इसमें, आपके डॉग की बॉडी के लिए रिक्वायरमेंट है इसकी भी, ठीक है। आप अपने डॉग को बॉइल्ड एग दे सकते हो। बेसिकली आप एग को बॉयल करके वो देना है आपको। अब कई क्वेश्चंस होते हैं कि सर इसके अंदर हमको हमको जो अंदर वाला जो पार्ट होता है ना, जो योक वाला जो रीजन होता है वो देना है या नहीं देना। तो बेसिकली मैं मेरे प्यारे दोस्तों आपको ये बताना चाहता हूं कि आपको इस सिचुएशन के अंदर होल एग प्रोवाइड करना है, ठीक है, complete egg, only white part नहीं। व्हाइट पार्ट मैंने बहुत सी अलग videos के अंदर बताया है, लेकिन इसमें आपको कंप्लीट एग प्रोवाइड करना है, ठीक है।
आप अपने डॉग को कैंड पंपकिन दे सकते हो, लेकिन उस कैंड पंपकिन को आपको क्या करना है, जो डॉग फूड जो होता है ना उसके अंदर अच्छे से मैशअप करके आपको पिला देना है, ठीक है, आपको खिला देना है अपने डॉग को। या बेसिकली अगर मैं बात करता हूं डॉग फूड की, तो आप इसके अंदर रिकवरी फूड यूज कीजिए, ठीक है। डॉग के बहुत सारे रिकवरी फूड आते हैं मार्केट में, जब आप जाओगे ना किसी भी पेट शॉप के ऊपर, वहां जाके बोलोगे कि हमको रिकवरी फूड चाहिए तो आपको रिकवरी फूड देंगे, बिकॉज उनके अंदर excessive amount of nutrients available है, इसलिए मैं आपको रिकवरी फूड सजेस्ट कर रहा हूं, ठीक है। और साथ में ही आप अपने डॉग को स्मॉल क्वांटिटी के अंदर चीज अपने डॉग को खिला सकते हो। तो बेसिकली ये जो पांच जो फूड हैं आपको अपने डॉग की डाइट में ऐड करने हैं अगर आपका डॉग canine distemper नामक एक डेडली डिजीज से सफर कर रहा है तो, ठीक है। और स्पेशली एक बात बता दूं, अगर आपके डॉग का treatment चल रहा है, मान लिया कि treatment के दौरान आप treatment अच्छे से करवा रहे हो, डेली जा रहे हो, पहले दिन गए, दूसरे दिन गए, तीसरे दिन गए, तो क्या आपका एक माइंड के अंदर डाउट ये आता है कि सर मेरा डॉग है ना कुछ भी नहीं खा रहा, उसको फर्स्ट डे इंजेक्शन लग गए हैं, सेकंड डे इंजेक्शन लग गए हैं, लेकिन अभी भी वो कुछ भी नहीं खा रहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका मैं डाउट ये क्लियर कर देता हूं, जो सेलाइन जो treatment के अंदर दी जा रही है, जिसको हम आईवी फ्लूइड्स बोलते हैं, जो हमारे डीएनएस है, आरएल है या और भी कुछ साल्ट्स है जो कि दिए जाते हैं, तो बेसिकली उनके अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो आपकी डॉग की बॉडी के अंदर जो खाने की जो पूर्ति होती है ना उसको संपूर्ण कर देते हैं। तो घबराने वाली बात नहीं है, आपके डॉग को एनर्जी मिल रही है उन सेलाइन की वजह से, ठीक है। लेकिन अगर आपका treatment कंप्लीट हो चुका है तब आपका डॉग खाने योग्य है, उसको डिजायर हो रही है कि हाँ मुझे भूख लग रही है, मैं कुछ खाऊं, तो आपको ये फूड जरूर प्रोवाइड करना है अपने डॉग को, ताकि आपका डॉग जल्दी से जल्दी रिकवर कर ले इस वायरस से। और ऐसा नहीं है कि डॉग रिकवर नहीं हुए हैं, डॉग रिकवर जरूर हुए हैं, अगर आपने उसको टाइम रहते जरूर एक treatment करवाया है तो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बिकॉज हम dogs और cats दोनों के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर videos लाते रहते हैं जो आपकी 100% हेल्प जरूर करेंगे। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।